एक और फिर से आपके अपनी चानल SSC preparation में आपका स्वागत है हिमाचल परदेश जलशक्ती विभाग में पैरा pump operator पैरा फीटर और multi-purpose worker की vacancies भरी जा रही है आज के इस वीडियो में 10 नए डिवीजन में आई हुई notification की जानकारी आप लोगों को देंगे हिमाचल परदेश के क कौन से डिस्टिक से आप ये वीडियो देखे हैं और किस तरह का जोब अपडेट आप लोग चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताएं पहली नोटिफिकेशन जलशक्ती डिवीजन डलहौजी वालों के लिए रहेगी जलशक्ती डिवीजन डलहौजी वाले ओफलाइन अपने टीप्शिण वाक्स में मिल जाएगा दूसरी नोटिफिकेशन चल्शक्ती डिवीजन आनी वालों के लिए रहेगी जलशक्ती डिवीजन आनी से कंडिट apt. 17 फरवबी 2024 तक आवएदन कर सकते हैं जी, नोटिफिकेशन आ रहे है वही के क कंड टीटर ही आवैदन कर सकते हैं पैरा पंप operator की 6 वकैंसी रहेंगी पैरा फिटर की 3 वकैंसी रहेंगी और multi-purpose worker की 11 वकैंसी जल शक्तिए division आने में भरी जाएँगी जल शक्ति डिवीजन भर मोर के लिए नोटिविकेशन जारी हो चुका है आवेदन करने के लिए लास्ट एट 13 फर्विरी रहेगी पेरापंप उप्रेटर की आर्ड वकैंसी पेराफिटर की 4 वकैंसी और मल्लिपर्पपस वरकर की 14 वकैंसी जल शक्ति डिवीजन भर मोर में भरी जाएंगी, ओफ-लाइन आवेदन करना है, आवेदन करने के लिए आई 18 से लेकर 45 वर्ष, पैरा पंप ओपरेटर, पैरा फेटर के लिए क्वालिविकेशन 10 पास, आतमी आई टे रहेगी और मल्टी परपस वरकर के लिए क्वालिविकेशन जस्ट 8 पास रहेगी, जल शक शक्ति डिविजन बैजनात, डिस्टिक कांगड़ा में पैरा पंप ओपरेटर की 16 वकैंसी, पैरा फेटर की 6 वकैंसी और मल्टी परपस वरकर की 23 वकैंसी भरी जाएंगी, आवेदन करने के लिए लास डेट 13 फरवरी रहेगी, जल शक्ति डिविजन आंब, डिस्टिक उन के लिए पैरा पंप ओपरेटर की 11 वकैंसी, पैरा फेटर की 4 वकैंसी और मल्टी परपस वरकर की 25 वकैंसी रहेगी, आवेदन करने के लिए लास डेट 14 फरवरी रहेगी, जल शक्ति डिविजन अर्क की डिस्टिक सॉलन वी नोटिविकेशन जारी हुआ है, पैरा पंप ओ पैरा फेटर की 5 वकैंसी और मल्टी परपस वरकर की 30 वकैंसी रहेगी, आवेदन करने के लिए लास डेट 13 फरवरी रहेगी, जल शक्ति डिविजन कुसुम्टी डिस्टिक शिमला की और से भी नोटिविकेशन जारी हो चुका है, पैरा पंप ओपरेटर की 7 वकैंसी, पैर पैरा फेटर की 20 वकैंसी और मल्टी परपस वरकर की 29 वकैंसी रहेगी, और जल शक्ति डिविजन कुसुम्टी वाले अपने आवेदन 8 फरवरी 2024 अप ओफलाइन सम्मिट करा सकते हैं, जिसे डिविजन के लिए नोटिविकेशन जारी हुआ है, वहीं के कैंडिडेटर उस में आवेदन कर सकते हैं, और Executive Engineer जल शक्ति डिविजन, जिस जल शक्ति डिविजन के लिए आप लोग आवेदन कर रहे हैं, वहाँ पर जाकर आप लोगों को यह डोकुमेंट ऑफलाइन सम्मिट कराने होंगे, अपलिकेशन फॉर्म का लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्श झाले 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 झाल झाल